आज हम breadpakora बनाएंगे। दो तरीके से पकौड़े को बनाया है। आप चाहे तो इसको fry कर सकते हैं, आप चाहे तो इसको शैलो fry कर सकते हैं, लेकिन दोनों रेसिपी बिल्कुल अलग है, अलग अलग Ingredients है, सिंपल तरीका है, झटपट बन जाने वाली रेसिपी है। पार्टी में आप इसको स्टार्टर में बना सकते हैं या फिर शाम में स्नैक्स के तौर पे बना सकते हैं। जब भी छोटी मोटी भूख लगे आप इसको झटपट बना सकते हैं। चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ पर पहले आपको आलू उबाल लेना है। आप चाहें तो आलू को उबाल के पहले से फ्रिज में रख दें, बाद में झटपट से बन जाएगी ये। तो यहाँ पर मैंने चार आलू लिया है। आलू की इस तरीके से हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू का जो लम्स है वो नहीं रहना चाहिए। पैन गरम करेंगे। पैन जैसे ही गर्म होता है ना, उसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे और उसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे। चार आलू में यहाँ पर मैंने एक प्याज डाला है, मीडियम साइज़ का प्याज है। प्याज को हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। दो हरी मिर्च डाल दें। मिर्ची को बारीकी से काटें। यहीं पर हम थोड़ा सा मटर डाल देंगे। मटर डालना इसमें ऑप्शनल है, लेकिन अभी मटर का सीज़न चल रहा है ना, थोड़ा सा मटर डाल दें, स्वाद बढ़ जाता है इसका। अब हमें मटर को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है तेल के साथ, जिससे मटर हल्का सा पक जाए। इसके बाद इसमें हम मसाले डालेंगे। मटर जैसे ही हल्का सा भून जाता है, इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें और थोड़े थोड़े करके सभी मसाले डाल दें। आधे चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पर जीरा और गरम मसाला डाल दें। अगर आपके पास चाट मसाला है ना, तो यहाँ पर आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको दो मिनट के लिए पका लेंगे। मटर हमारा पहले से पका हुआ है तो इसको बस दो मिनट के लिए भूनना है। इसके बाद इसमें हमने जो आलू उबाल के रखा है ना, आलू डाल देंगे। तो आलू को हमने पहले से अच्छे से मिक्स कर लिया था, तो अभी मिलाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, इसीलिए हमने आलू को पहले अच्छे से मिला लिया था। अब स्पून से ही आप इसको पैन में ही अच्छे से मिक्स कर लें, मसाले के साथ आलू मिल जाना चाहिए। यहाँ पर गैस को बंद कर दें। ये हमारा मिक्सचर तैयार है। इसको मैं दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ, जिससे ये हल्का सा ठंडा हो जाए। उसके बाद हम फटाफट से ब्रेड का पकौड़ा बनाएंगे। धनिया का पत्ता डाल दें। ये देखिए बहुत प्यारा कलर आया है। अब क्या करेंगे, एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और उसको ऐसे पानी में डुबाना है। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, ऐसे डुबाना है और उसके बाद एक हाथ से ऐसे पकड़ना है और एक हाथ से इस तरीके से दबाना है, मतलब इसका पानी सारा निकाल देना है। बहुत सॉफ्ट रहता है, इसको आराम से करना है। इसके बाद हमने जो मिक्सचर बना कर रखा है ना, उसका एक बॉल बनाएंगे छोटा सा। जितना बड़ा आपका ब्रेड का पीस है उतना उस हिसाब से आलू लें और उसको इस तरीके से गोल करके बीच में डालेंगे और चारों साइड ऐसे पकड़ के इसको बंद कर देंगे। ब्रेड यहाँ पर टूटता है तो ध्यान रखें, दोनों हाथ से सपोर्ट से अच्छे से इसको गोल कर लेना है, मतलब इसको बंद कर देना है, लॉक कर देना है। इस तरीके से ये बॉल बना लेना है। ये देखिए फटता भी है ब्रेड।
तो आराम से करें। तो यहाँ पर तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गर्म होता है हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम को बढ़ा कर ही रखना है और इसको फटाफट से तल लेना है। तेल ठंडा रहेगा ना तो बहुत सारा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा ब्रेड, इसीलिए फ्लेम को बढ़ा कर रखना है और दो से तीन मिनट बाद इसको पलटना है। दूसरे साइड भी दो मिनट के लिए पकाना है। ये बॉल बन के तैयार हो जाता है। यहाँ पर देखिए ऐसा कलर दिखने लगा ना, इसका मतलब हमारा जो ब्रेड बॉल है वो बन के तैयार है। अगर आपको डीप फ्राई नहीं खाना है, शैलो फ्राई खाना है, चलिए फटाफट से वो भी बनाकर दिखाते हैं। एक ब्रेड के पीस लेंगे, उसके बाद इसको ऐसे काट लेना है। इस ब्रेड को पानी में नहीं भिगोना है। यहाँ पर देखिए सूखा ब्रेड का एक स्लाइस लेना है और उसको ऐसे बीच से काटना है और उसमें इस तरीके से आलू का जो मिक्सचर है उसको बीच में ऐसे लगाना है। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, वीडियो आपको देखना पड़ेगा। ऊपर से दूसरा पीस लेकर हल्का सा पुश करेंगे तो ये हमारा सेट हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको चाकू लेकर बीच से फिर से काटेंगे। इसको अच्छे से आपको बंद करना है, ये चिपक जाता है बहुत ही आसानी से। तो ये ऐसा छोटा-छोटा पीस बन जाएगा, ये देखिए तो ऐसा बन जाएगा ना। इसके बाद क्या करेंगे, एक दूसरा बॉल में अंडा तोड़ेंगे। अगर आप अंडा नहीं खाते तो उसको वैसे ही सेक लें, अंडा खाते हैं तो ये प्रोसेस फॉलो करें। तो अंडा को अच्छे से फेंट लेंगे। मैंने यहाँ पर दो अंडा लिया है। अच्छे से फेंटने के बाद जो पीसेस हमने काट के रखे हैं पहले से ब्रेड और आलू के साथ, उसको इसमें ऐसे डिप करेंगे और इसको दोनों साइड से अच्छे से अंडा लगाएंगे। देखिए मैं कैसे लगा रही हूँ। दोनों साइड से अच्छे से अंडे में इसको लिपट देना है और उसके बाद इसको डीप फ्राई नहीं करना है। किसी भी पैन या तवे के ऊपर इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। तो मैंने यहाँ पर पैन में थोड़ा सा तेल डाला और उसके बाद सभी ब्रेड के पीसेस को इस तरीके से डालेंगे और इसको उलट पलट कर दोनों साइड से सेक लेंगे। इसको पकने में दो से तीन मिनट ही लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अगर आप डीप फ्राई वाला आपको नहीं खाना है, वो ज़्यादा तेल सोखता है, तो आप ये वाला ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही कम तेल में बन जाता है और अंडा नहीं खाता है तो बिना अंडे का भी इसको सेक कर इस तरीके से खा सकते हैं। एक बार फिर से दूसरे साइड से भी पलट देंगे और क्रिस्पी करके सेक लेंगे। सॉफ्ट खाते हैं तो एक बार में ही हो जाता है। थोड़ा सा आपको क्रिस्पी पसंद है दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। तो ये देखिए, ये है जिसको हमने डीप फ्राई किया है और ये जिसको हमने शैलो फ्राई किया है। तो ये दोनों टाइप का जो एग रेसिपी है, एग फ्राई बोलिए या आप इसको एग पकौड़ा बोलिए, एग बॉल बोलिए, ब्रेड बॉल बोलिए, जो भी नाम दे दीजिए, ये हमारा बहुत ही झटपट बन जाने वाला नाश्ता बन के तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो।